Hello friends, welcome to A twenty four Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bharat Dynamics Limited B D L की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और कौन-कौन इसमें आवेदन कर सकता है इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है बी डी एल में, ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जारी की गई है recruitment notification for project diploma assistant, project assistant and project trade assistant, जो कि फ्रेंड्स कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रहेगी। एडवर्टाइजमेंट नंबर है दो हज़ार बाईस वन। तो इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है ये आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। साथ में फ्रेंड्स आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम का, वहाँ पर जाकर भी आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे इसके डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले देखिए जो ये नोटिफिकेशन है Bharat Dynamics Limited में, ये फ्रेंड्स आपकी mini Ratna category public sector enterprises है, जिसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे वैकेंसीज इनवाइट की गई हैं अस्सी पोस्ट के लिए। अब यहाँ पर जो वैकेंसीज में आपकी जो पोस्टिंग होगी वो इन ऑफिसेज में आपकी होने वाली है या इन प्रोजेक्ट में होने वाली है। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस वैकेंसी आपकी ये रहती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको पोस्ट दी गई है, पोस्ट कोड दिया गया है, नंबर ऑफ पोस्ट दी गई है, किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज हैं, साथ में आपका प्लेस ऑफ पोस्टिंग क्या रहेगा। और यहाँ पर जो आपका अपर एज लिमिट है वो आपको दिया गया है दो पाँच दो हज़ार बाईस, मतलब दो मई दो हज़ार बाईस को आपका ये कंप्लीट होना चाहिए, जिसमें मैक्सिमम एज आपकी अट्ठाईस साल है जनरल कैंडिडेट के लिए। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में यहाँ पर छूट मिल जाती है। एक्सपीरियंस की बात करें तो एक साल का एक्सपीरियंस भी आपका रिक्वायर्ड रहेगा दो पाँच दो हज़ार बाईस तक। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप जब यहाँ पर चेक करते हैं वैकेंसीज की लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं अब इसके आगे की प्रोसेस के बारे में। जो सबसे पहले है एज क्राइटेरिया। तो जैसा मैंने कहा जनरल या ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट को क्योंकि रिजर्वेशन नहीं मिलता एज में, तो अट्ठाईस साल मैक्सिमम एज रहेगी, दो मई दो हज़ार बाईस को ये काउंट होगी। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में छूट मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है क्वालिफिकेशन सेक्शन। तो सबसे पहले है प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट मैकेनिकल। तो तीन साल का डिप्लोमा आपका रिक्वायर्ड रहेगा मैकेनिकल में। और ये फ्रेंड्स यहाँ पर किसी भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट से अगर आपने कंप्लीट किया हुआ है आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद है प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट इलेक्ट्रॉनिक्स। तो यहाँ पर भी तीन साल का डिप्लोमा आपसे रिक्वायर्ड रहेगा, डिसिप्लिन आपका इलेक्ट्रॉनिक्स रहने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल की। इसमें तीन साल का डिप्लोमा आपका रिक्वायर्ड रहेगा, डिसिप्लिन आपका इलेक्ट्रिकल रहने वाला है। प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट कंप्यूटर्स के लिए तीन साल का डिप्लोमा रिक्वायर्ड रहेगा कंप्यूटर्स में।
और इसके अलावा है project diploma assistant tool and design, तो तीन साल का डिप्लोमा आपका यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगा स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट से, जो कि मैकेनिकल में आपका होना चाहिए, और एक ईयर का post diploma in tool design आपका होना ज़रूरी रहता है। इसके बाद है प्रोजेक्ट असिस्टेंट फाइनेंस, तो यहाँ पर देखिए डिग्री कोर्स आपके पास होना चाहिए कॉमर्स में या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, जो कि फाइनेंस स्पेशलाइजेशन के साथ हो। छः मंथ का कंप्यूटर कोर्स आपके पास ऑफिस एप्लीकेशन में होना चाहिए, या फिर आपके पास यहाँ पर आप इंटरमीडिएट के साथ सी ए इंटर या आई सी डब्ल्यू ए इंटर या सी एस इंटर आपने पास किया हुआ है, या फिर आपने कोई भी डिग्री ली हुई है साइंस में, इकोनॉमिक्स में एक साल के डिप्लोमा कोर्स के साथ, जो कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट में होना चाहिए और छः महीने का कंप्यूटर कोर्स रिक्वायर्ड रहेगा। इसके बाद है प्रोजेक्ट असिस्टेंट एच आर की वैकेंसी, तो डिग्री आपके पास बिजनेस एड में, सोशल वेलफेयर में, पी एन I R में, पर्सनल मैनेजमेंट में, एच आर में या फिर सोशल साइंस में छः महीने के कंप्यूटर कोर्स के साथ आपके पास होना चाहिए, या फिर कोई भी डिग्री आपके पास है एक साल के डिप्लोमा कोर्स जो कि P M, P M N I R, S W, T N D, H R, labour law with में आपके पास छः महीने के कोर्स के साथ होना जरूरी रहेगा। प्रोजेक्ट असिस्टेंट स्टोर कीपर की वैकेंसी है, तो एस एस सी रिक्वायर्ड है, साथ में एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है और एक्स सर्विसमैन को यहाँ पर बेनिफिट मिलता है। प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट फीटर के लिए I T I आपके पास होना चाहिए, फीटर में एन ए सी आपके पास होना जरूरी है। इसके बाद ट्रेड असिस्टेंट में इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक की वैकेंसी है, तो यहाँ पर भी I T I required रहेगा। अगर प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट की बात करें तो यहाँ पर भी I T I required रहेगा। पेंटर में भी आपका I T I required है और वेल्डर में भी I T I required है विद एन ए सी। इसके बाद प्लम्बर की है तो I T I आपसे प्लम्बर में मांगा है विद एन ए सी। और प्रोजेक्ट ऑफिस असिस्टेंट में स्टेनोग्राफर की जो वैकेंसी है, डिप्लोमा आपके पास कंप्यूटर एंड कॉमर्शियल प्रैक्टिस में आपके पास होना चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपको क्राइटेरिया है आपके यहाँ पर एलिजिबिलिटी कंडीशंस का, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आपके पास जो भी ईयर या सेमेस्टर की मार्कशीट है वो आपके पास होना जरूरी रहता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस एक साल का भी आपका रिक्वायर्ड रहेगा, मतलब क्वालिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद का ही एक्सपीरियंस यहाँ पर कंप्लीट माना जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपकी वैकेंसी है ये एक साल के लिए आपको यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट पे रखा जाएगा, जो कि फोर इयर्स तक आपका आगे एक्सटेंड किया जा सकता है। अगर बात करें यहाँ पर सैलरी की तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सैलरी है प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट के लिए वो पच्चीस हज़ार रुपये पहले साल रहेगी। अगर ये एक्सटेंड होती है तो आपको सैलरी आपको दी गई है। प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट के लिए तेईस हज़ार रुपये सैलरी है और ये बाद में एक्सटेंड हो सकती है अगर आपकी जॉब भी एक्सटेंड होती है उस कंडीशन में। बात करें अगर सिलेक्शन प्रोसीजर की तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो आपके एग्रीगेट मार्क्स या परसेंटेज मार्क्स के बेसिस पर होगा। क्वालिफिकेशन आपके रिलेवेंट डिसिप्लिन में है उसके अकॉर्डिंग, और यहाँ पर एक मार्क्स आपको मिलता है ईच परसेंटेज, मैक्सिमम आपको पचहत्तर मार्क्स यहाँ पर मिल जाएंगे। अब जो परसेंटेज है वो प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट के लिए डिप्लोमा की, प्रोजेक्ट असिस्टेंट एच आर के लिए डिप्लोमा परसेंटेज आपकी जो आपकी स्पेशलाइजेशन है उसमें या डिप्लोमा इन स्पेशलाइजेशन परसेंटेज में आपकी कन्वर्ट होगी।
प्रोजेक्ट असिस्टेंट फाइनेंस के लिए इंटरमीडिएट सी ए में आपका यहाँ पर जो है परसेंटेज काउंट होगी। प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट के लिए I T I plus N A C percentage, store keeper के लिए S S C plus S K T course का सर्टिफिकेट, असिस्टेंट के लिए फ्रेंड्स डी सी सी पी या डी सी पी का सर्टिफिकेट आपका रिक्वायर्ड रहेगा। मैक्सिमम आपको सेवेंटी फाइव मार्क्स ही यहाँ पर मिलेंगे। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पर मैक्सिमम आपको दस मार्क्स मिल सकते हैं। एक साल का एक्सपीरियंस है तीन नंबर, दो साल का एक्सपीरियंस है छः नंबर और तीन ईयर का आपका एक्सपीरियंस है तो दस नंबर आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा इंटरव्यू होगा पंद्रह मार्क्स का, तो ओवरऑल हंड्रेड मार्क्स का आपका सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर रहता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको रिजर्वेशन और उससे रिलेटेड जानकारी दी गई है। तो ऑल इंडिया कैंडिडेट एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। आप किसी भी स्टेट के निवासी हैं, आवेदन कर सकते हैं अगर आप एप्लीकेबल हैं। General O B C E W S candidate को यहाँ पर फ्रेंड जो फीस पे करनी होगी वो दो सौ रुपये फीस पे करनी होगी। S B I E pay online payment mode के जरिए आप इसमें फीस पे करेंगे। और यहाँ पर आप S C S T P H या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है तो आपकी कोई भी फीस यहाँ पर नहीं लगती। जनरल कंडीशंस आपको दी गई हैं, तो आपका जो भी नेशनल कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं। आपका एज क्राइटेरिया, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस दो मई दो हज़ार बाईस को काउंट किया जाएगा। आपको यहाँ पर फ्रेंड्स ऑनलाइन ही अप्लाई करना है और ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आप इसे सेंड भी करेंगे, तो ये चीज़ आपका ध्यान रखना आपको ज़रूरी है। एक पोस्ट के लिए ही आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं जो कि फॉर्म अप्लाई करते समय आपको यहाँ पर अपने साथ रखने होंगे। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सेंड भी करने हैं, इसलिए आप जानकारी को ध्यान से चेक कर लें। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फ्रेंड्स चौदह मई दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो जाएंगे। चार जून दो हज़ार बाईस तक आप आवेदन कर सकते हैं बी डी एल की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर। और इसके लिए फ्रेंड्स आपको देखिए जो भी यूनिट या ऑफिस वाइज है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा आपको यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म, बायोडाटा जो कि आपका मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स है वो रजिस्टर या स्पीड पोस्ट के थ्रू दिए गए इस एड्रेस पर आपको सेंड करना होगा। तेरह छह दो हज़ार बाईस तक ये आपका फॉर्म जो है वहां पर पहुंच जाना चाहिए और ये फ्रेंड्स पहुंचाना जरूरी है, नहीं तो आपका फॉर्म यहां पर वैलिड नहीं माना जाएगा। तो दोबारा से इंपॉर्टेंट डेट बताई गई है, चौदह मई से चार जून तक आप आवेदन कर सकते हैं, तेरह जून तक आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की बी डी एल मतलब Bharat Dynamics Limited का जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है वो क्या है, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है। बाकी की जानकारी आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And thanks for watching.